फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी YouTube channel Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IEX यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के बारे में। आज शेयर में आपको भयंकर गिरावट देखने को मिली है और जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपको बोला था, सेम सिनेरियो आज आपको यहाँ पे मार्केट में होते हुए नजर आया है। अब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आखिर इसमें तेजी कब आएगी, प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के साथ मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पे कुछ टारगेट्स निकल के आ रहे हैं जो कि एक रिपोर्ट के थ्रू निकल के आ रहे हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। 2022 में आउटलुक इस पर्टिकुलर स्टॉक का कैसे रहने वाला है, आपको क्या-क्या स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए, ये सारी चीज़ों पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको अपडेट ही बता देता हूं, उसके बाद आगे हम डिस्कशन करने वाले हैं। एक बड़ी अपडेट निकल के आई है, इसमें आपको टारगेट्स वगैरह निकल के आए हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रॉपरली एक यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है IRCTC and IEX are must own business, यानी कि ये दो ऐसे बिजनेस हैं जिसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि डेफिनेटली अगर आप दोनों ही बिजनेस को देखोगे तो एक टाइप से दोनों ही कंपनी मोनोपोली क्रिएट कर रही है अपने अपने पर्टिकुलर सेक्टर में, और वहां पे इतनी बेहतरीन ग्रोथ दिखा रही है कि और कंपनी इनसे काफ़ी ज़्यादा पीछे आपको नजर आती है। तो यहाँ पे आप देखोगे IRCTC and IEX are must own business, यानी कि इनमें पर्टिकुलरली आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। Timing and prices is your outlook, यानी कि टाइमिंग और प्राइसिंग आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए, क्योंकि हर एक पर्टिकुलर बंदे का जो टाइम फ्रेम है, जो रिस्क होराइजन है, जो इन्वेस्टमेंट होराइजन है, वो डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे वो टाइमिंग कौन सी होनी चाहिए, प्राइसेस कौन से होनी चाहिए, वो आपका आउटलुक होना चाहिए। बाकी अगर हम देखें तो यहाँ पे जो रिसेंट करेक्शन देखने को मिल रहा है, however the correction is must be use to buy for the 2022, यानी कि जो यहाँ पे आपको करेक्शंस देखने को मिल रहे हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में, इन पर्टिकुलर करेक्शन में आप 2022 की तैयारी कर सकते हो। और यहाँ पे 2022 के लिए जो टारगेट्स निकल के आ रहे हैं वो निकल के आ रहे हैं 1250 निकल के आ रहा है IRCTC का, और चार सौ रुपये का इंस्टेंट टारगेट जो है, मतलब शॉर्ट टर्म टारगेट है, वो आपको IEX यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का निकल के आता हुआ नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली बिल्कुल सही चीज़ यहाँ पे मेंशन हो रखी है। बिजनेस बहुत ज़्यादा शानदार है, ग्रोथ बहुत ज़्यादा शानदार है, मोनोपोली दोनों की है इस पर्टिकुलर सेक्टर में, और टारगेट्स मैंने आपको यहाँ पे बता दिए इन दोनों पर्टिकुलर स्टॉक के। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं आज के मार्केट सिनेरियो के बारे में। मार्केट में आज आपको एक बारी फिर से गिरावट देखने को मिली, 373 पॉइंट्स के साथ सेंसेक्स आज डाउनसाइड मूवमेंट, 122 पॉइंट्स के साथ निफ्टी में आज आपको डाउनसाइड मूवमेंट, और अगर आप देखोगे 131 निफ्टी बैंक और 204 के साथ निफ्टी मिड कैप में आपको डाउनसाइड मूवमेंट देखने को मिली है।
तो आज बाइंग करने का काफ़ी अच्छा खासा मौका आपको देखने को मिला उन स्टॉक्स में जिनमें आप यहाँ पे टारगेट लेके चल रहे थे और जो आपको थोड़ा सा ओवर वैल्यू नज़र आ रहे थे, उनके लिए आज आपको शानदार मौका था बाइंग करने का। अब यहाँ पे हम बात करें IEX यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के बारे में, तो यहाँ पे आज आपको छः परसेंट की भयंकर गिरावट देखने को मिली है। कॉन्टिन्यूसली काफ़ी दिनों से आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। एक बड़ा मूवमेंट आया था नौ परसेंट का, उसके बाद से आपको कॉन्टिन्यूसली कभी तीन परसेंट, पाँच परसेंट, नौ परसेंट के आसपास, यहाँ पे आपको छः परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली है। शेयर की जो क्लोजिंग हुई 262 पर यहाँ पे आपको नजर आई। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पे इसके रिटर्न्स के बारे में देखें, इतने नेगेटिव रिटर्न्स होने के बाद भी अगर आप देखोगे तो वन वीक के returns minus point one seven, one month के रिटर्न साढ़े तीन परसेंट नेगेटिव रिटर्न्स, तीन महीने के रिटर्न्स करीबन इकतीस परसेंट, सिक्स मंथ के returns one hundred nine percent, one year के रिटर्न्स two fifty eight percent. Returns में आप देख ही पा रहे होगे लॉन्ग टर्म होराइजन है तो कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ आपको नहीं करना पड़ेगा। डेफिनेटली बहुत अच्छे खासे रिटर्न्स इस पर्टिकुलर स्टॉक ने बना के दिए हैं। बस अगर आप देखो थोड़ा सा जो करेक्शन आया है वो अब मैं यहाँ पे आपको एक प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू बताता हूँ कि आखिर ये करेक्शन क्यों आया है और अब क्या-क्या मूवमेंट्स आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। चार्ट आपके सामने है, कैंडल स्टिक्स आपके सामने है। एक पैटर्न यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा हूँ वो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। 20 days moving average line draw हुई है ऑलरेडी। यहाँ पे आप स्टार्टिंग से अगर एक पैटर्न ऑब्जर्व करोगे, इसकी जो मोस्ट ऑफ द स्टिक्स बनती है वो इसी के ऊपर बनती है। जब भी यहाँ पे मतलब पर्टिकुलरली इस लाइन पे कैंडल कट करती है तो एक बड़ा यहाँ से बाउंस बैक आता है। आप कहीं पे भी उठा के अगर आप देखोगे तो हर जगह यही सेम सिनेरियो आपको देखने को मिल रहा है। जब भी कोई करेक्शन आता है 20 डेज मूविंग एवरेज पर, जब भी कोई कैंडल कट करती है वहां से एक बड़ा बाउंस बैक आता है। यहाँ पे आप सारी जगह जितने भी पॉइंट्स आप सारी जगह देख पाओगे। अब फाइनली यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि जो गिरावट थी वो एक बड़ी गिरावट ऑलरेडी हो गई आज, और ये जो स्टिक बनी है वो पर्टिकुलरली इसके मूविंग एवरेज पे बन चुकी है। अब यहाँ से कल का जो सिनेरियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दो चीज़ें हो सकती है, या तो एक माइनस ही गिरावट है जो एक परसेंट के अंदर अंदर देखने को मिल सकती है, या फिर यहाँ से आपको बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। चांसेस बहुत कम है कि आपको एक मेजर गिरावट हो तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट के आसपास। इस चीज़ के चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं, क्योंकि पैटर्न अगर आप यहाँ पे देखोगे वो तो यही सजेस्ट कर रहा है कि यहाँ से कल के मार्केट सिनेरियो में आपको बाउंस बैक देखने को मिल सकता है, शेयर में एक पॉजिटिव मूवमेंट आ सकता है। इन केस अगर इसके नीचे कोई कैंडल स्टिक बनती है तो वो बहुत छोटी बनने के चांसेस हैं, इतना बड़ा कोई नेगेटिव मूवमेंट यहाँ पे आते हुए नज़र नहीं आने वाला है। तो अगर आप टेक्निकल एनालिस्ट पे थोड़ा बहुत यहाँ पे बिलीव करते हो तो डेफिनेटली कल जो चांसेस निकल के आते हैं वो तो यही है कि कल आपको एक अच्छा खासा अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है इस पर्टिकुलर स्टॉक में।
बाकी अगर आप यहाँ पे ओवरऑल देखोगे तो कुछ स्टॉक्स हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा स्पॉटलाइट में देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि Indian Energy Exchange, Siemens Limited, Asian Paints, Thermax stock. बाकी रिकमेंडेशन अगर मैं आपको बताऊं आज के टाइम पे कम से कम तीन महीने का जिसमें आप एलोकेशन लेके चल सकते हो तो वो निकल के आ रहा है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। दूसरा स्टॉक निकल के आता है जिंदल लेस लिमिटेड, तीसरा स्टॉक निकल के आता है हिंडाल्को लिमिटेड। ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिनमें शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट एक्सपेक्ट किया जा रहा है, करीबन चौदह से सोलह परसेंट के बीच का अपसाइड मूवमेंट एक्सपेक्ट किया जा रहा है और पर्टिकुलरली एक ब्रोकर की तरफ से अच्छी खासी रिकमेंडेशन निकल के आ रही है। तो इन पर्टिकुलर स्टॉक्स को आप यहाँ पे कंसीडर करके चल सकते हो for a shorter period of time. Reliance को अगर आप लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए रखोगे तो वो भी काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है डिविडेंड के साथ। तो ये कुछ आपको मैंने अपडेट्स बताई। आई एक्स के बारे में आपको कोई भी इशू आता है बोनस से रिलेटेड भी अगर आपको अभी भी कोई इशू आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हो, मैं ट्राई करूंगा कि आपके हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड करा सकूं। बाकी ये जो मैंने एनालिसिस आपको बताई है टेक्निकल एनालिसिस, अगर इससे अगर आपका ओपिनियन कुछ भी मिसमैच होता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, वहाँ पे मेरे को भी थोड़ी सी नॉलेज और एडिशनल मिल सकती है। तो यहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ों की क्लैरिटी दे दी। I hope आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।